Hello everyone, I welcome you all to Studyniti. आपका बहुत बहुत स्वागत है इस चैनल पर। और आज हमारे SBI PO prelims की पहले डे की सारी शिफ्ट्स ओवर हो चुकी हैं, चारों शिफ्ट्स बहुत अच्छे से हो गई हैं। तो अभी थोड़ा सा उसका एनालिसिस कर लिया जाए, थोड़ा सा एक जस्ट ले लिया जाए कि आज का दिन हमारा कैसा रहा, कैसा एग्जामिनेशन आया। तो बेसिकली अगर मैं शिफ्ट्स के बारे में बात करूंगी तो कंपैरिजन उन्हीं शिफ्ट्स के अंदर रहेगा जो आज हुई हैं। ईजियर साइड पे बात करूं तो फर्स्ट शिफ्ट और फोर्थ शिफ्ट हमारे पास ईजियर साइड पे रही as compare to second and third. साथ ही साथ इन दोनों शिफ्ट्स के अंदर बच्चों ने काफ़ी ज़्यादा अटैम्प्ट्स किए, 75 भी किए, 74 भी किए, 69, 70, इतने अटैम्प्ट सब, सब लोगों ने किए हैं। तो ऐसी शिफ्ट आई थी फर्स्ट और फोर्थ शिफ्ट जो आज तक पिछले दो सालों में SBI PO prelims में कभी भी नहीं आई है। अगर मैं थोड़ी सी टफर साइड पे बात करूँ तो सेकेंड शिफ्ट थोड़ी सी टफर थी, थोड़ी सी नहीं, काफ़ी बच्चों को बहुत टफ लगी है। And third shift toughest shift बताई जा रही है एज पर द डेटा जो हम लोगों ने कलेक्ट किया है। जो डेटा हमारे पास आया वो पोल्स से हम लोगों ने कंडक्ट किया, तो ये स्टूडेंट्स का ही फीडबैक है जो मैं आपको डिलीवर कर रही हूँ यहाँ पे। अब यहाँ पे आप बोल रहे हो कि मैम अटेम्प्ट्स हम लोग किस तरीके से गेस करें कि Safe Attempt कितने थे, कितने अटेम्प्ट करने चाहिए। फर्स्ट शिफ्ट में काफ़ी बच्चों ने, फोर्थ शिफ्ट में काफ़ी बच्चों ने 74, 75 तक भी किए हैं। लेकिन जो हमारी थर्ड शिफ्ट आ गई उसमें बिल्कुल 60, 59, 58 ऐसे अटेम्प्ट्स भी हुए हैं, क्योंकि ज़्यादा अटेम्प्ट्स नहीं हो पा रहे थे। तो अभी हम लोग नहीं गैस कर पा रहे हैं कि मैम कितना वेरिएशन हमारे पास रहने वाला है। बट उससे पहले एक छोटी सी बात करूंगी कि हमारे पास जो तीनों सेक्शंस आए उसके अंदर हम लोग कैसी वेराइटी देख सकते हैं। तीनों सेक्शंस के अंदर सबसे ईजियर साइड पे जो सेक्शन रहा वो इंग्लिश का सेक्शन रहा, क्योंकि उसमें आपको डायरेक्ट क्वेश्चंस भी पूछे गए थे, जैसे आरसीज में बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चंस आए थे। साथ ही साथ अगर मैं बात करूँ रीजनिंग की, तो रीजनिंग हमारे पास चारों शिफ्ट्स में मॉडरेट रही है। चारों शिफ्ट्स के अंदर सिमिलर पैटर्न देखा गया है कि ब्लड रिलेशन का एक सेट आया, लेकिन चारों शिफ्ट में ब्लड रिलेशन कंफ्यूजिंग आया है ना, बच्चे कंफ्यूज हो गए कि ये सही बन रहा है या गलत बन रहा है। चार सेट हमारे पजल सिटिंग अरेंजमेंट के आए, कुछ मिसलेनियस क्वेश्चंस आए, चाइनीज डी, कोडिंग डिकोडिंग के क्वेश्चंस आए। तो ये पैटर्न सिमिलर था, लेकिन ब्लड रिलेशन थोड़ा कंफ्यूजिंग था, इसलिए हमारी रीजनिंग जो है वो मॉडरेट साइड पर रही। अब प्रॉब्लम बच्चों को आई क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के अंदर। प्रॉब्लम इतनी ज़्यादा आई कि यहाँ पे आपके पास अर्थमेटिक का वेटेज बढ़ गया या फिर आपसे नंबर सीरीज बन ही नहीं पा रहे हैं। तो क्वांट के अंदर एग्जामिनर ने इतना ज़्यादा खेल दिया कि आप अगर उस माइंडसेट से जा रहे हो कि मुझे अर्थमेटिक तो बनाना ही नहीं है, मुझे डी आई ए वाली तो बनानी नहीं है, मुझे सिर्फ और सिर्फ स्पीड मैथ्स पे काम करना है, तो वो एग्जामिनर ने आपका प्लान फेल कर दिया, क्योंकि स्पीड मैथ्स उसने टफ डाली कुछ क्वेश्चंस, साथ ही साथ उसने अर्थमेटिक का वेटेज बढ़ा दिया, डी आई जो आई कैलकुलेटिव आई, तो क्वांट एक टफर साइड पर रहा और बच्चों को काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करने को मिली है। अब बात ये आती है कि मैम हम Safe Attempts कितने माने, हम आ, ये कैसे गेस करें कि मैम हम लोग मेन्स के लिए अब तैयारी कर सकते हैं या नहीं कर सकते। देखो यहाँ पे SBI PO prelims का एग्जामिनेशन टोटल 10 शिफ्ट्स में हो रहा है, तो अभी हमारे पास सिर्फ 4 शिफ्ट्स ही हुई हैं, है ना। तो अभी बाकी की बची हुई शिफ्ट्स 6 शिफ्ट्स हमारे पास हैं, इसलिए हम लोग अभी गेस नहीं कर पाएंगे कि आपके Safe Attempts कितने हैं। और यहाँ पे मान के चलो नॉर्मलाइजेशन भी पूरी होने वाली है, क्योंकि काफ़ी शिफ्ट्स, दोनों शिफ्ट्स ईजी आई हैं और 2 शिफ्ट्स टफर साइड पे आज रही हैं। साथ ही साथ कुछ सेंटर्स के अंदर आज एग्जामिनेशन में प्रॉब्लम हुई, एग्जामिनेशन कंडक्ट नहीं हो पाया, जिसकी वजह से आप हिस्ट्री देख सकते हो आपकी कट ऑफ्स में वेरिएशंस आने वाली हैं। तो अभी आप ये सोचना छोड़ दो कि मैम मेरा कितना Safe Attempt रहेगा, जब सारी शिफ्ट्स ओवर हो जाएंगी फिर हम एक एनालिसिस कर सकते हैं कि हाँ इतना अटेम्प्ट किया है, हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी से किया है तो हो जाएगा। अभी के लिए आपको यही सलाह मैं दूंगी कि आप मेंस की तैयारी बहुत अच्छे से करो, जिनका I B P S P O mains है उस पर ध्यान दो, जिन्होंने आज प्रीलिम्स कर लिया अब आप भी मेंस की तैयारी पर लग जाओ, क्योंकि अब आपके, आपके सामने और कोई रास्ता नहीं है। I hope आपको ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। साथ ही साथ एक थोड़ा सा आपको मैं इन्फॉर्मेशन दे देना चाहती हूँ। आ, कल हमारे पास एक क्वांट की मैराथन होने वाली है हर्षल सर की, जिसमें आपको बहुत ही अच्छे लेवल के क्वेश्चंस मिलेंगे। और ये जो मैराथन होंगी अपने पास मेंस की होगी, है ना, मेंस, क्योंकि आप काफ़ी बच्चों का ऐसा होता है कि बहुत ज़्यादा वीक हो जाता है क्वेश्चंस, आप लोग करने के लिए अप्रोच सही नहीं कर पाते हो, तो जित-, जितने क्वेश्चन सर मैराथन में करवाने वाले हैं बहुत अच्छे से करना, क्योंकि पेपर वहीं से ही बन रहा है, वैसे ही क्वेश्चंस आ रहे हैं। आज भी देखने को मिला है कि सर के डेटा में से क्वेश्चंस आए हैं, तो कल आ जाना, कल सर के चैनल पे लर्निंग कैप्सूल्स पे क्वांट की मैराथन है। शाम को मैं आपकी क्लास लूंगी, रीजनिंग के मैराथन हम करेंगे, मेंस की क्लास ही रहेगी। एंड साथ ही साथ हमारी एक कॉम्बो मैराथन आने वाली है जो कि रहेगी आपकी दस बजे से, और कॉम्बो मैराथन में मैं होंगी, रीजनिंग पढ़ाऊंगी, हर्षल सर होंगे, क्वांट्स पढ़ाएंगे, एंड कपिल सर होंगे, जनरल अवेयरनेस पढ़ाएंगे। तो तीनों चीज़ें आपकी एक जगह पर कवर हो जाएगी, बहुत मज़ा आने वाला है। ये हमारी कॉम्बो मैराथन भी लर्निंग कैप्सूल्स के चैनल पर रहेगी, तो कल भी आना मत भूलना, सुबह भी और शाम को भी, साथ ही साथ परसों भी आना आप लोग मत भूलना, क्योंकि आपकी तैयारी और अच्छी करवाने के लिए हम तीनों आपके साथ खड़े हैं, टीम शार्क आपके साथ खड़ी है। एंड जब टीम शार्क, टीम शार्क आपके पास है, टीम शार्क आपके साथ है, फिर डरने की कोई भी बात नहीं है। तो आज का सेशन हम लोग इसी नोट पे एंड करेंगे। टिल then मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। Good luck, stay happy, bye bye, keep learning, keep working hard and make your parents proud.